वेल्कम टू स्रेजीफू आज हम बनाएंगे एक गुजराती ट्रेडिशनल मिठाई मोहन्थाल मोहन्थाल जनरली सभी को बहुत ही पसंद होता है और वो मावा यूज करके और बिना मावा के दोनों तरीके से बनता है तो आज मैं आपको मावा यूज किये बिना परफेक्ली मोहन्थाल घर पे किस तरह से बनाना है वो सिखाने वाली हूँ तो चलिए मोहन्थाल बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए कोर्स बेसन, गी, शुगर और थुड़ा सा मिल्क सबसे पहले हमें जो बेसन लिया है उसमें दूद और गी मिक्स करके एड़ करना है तो दूद में सबसे पहले थुड़ा सा गी एड़ कर देंगे मैंने घर का गी ही यूज किया है अब इसे 20 सेकंड के लिए माइकरोव कर लेंगे आप चाहे तो गैस पे भी इसे गरम कर सकते है अब ये मिक्षिर हम बेसन में एड़ कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब हम गेहु चानने के लिए जो च्छननी होती है वो ले लेंगे और इस बेसन को चान लेंगे इसे एक बार मिक्स कर लेंगे अब हम गी गरम करने के लिए रख देंगे गी गरम हो चुका है तो अब हम इसमें बेसन एड़ कर देंगे इसे हमें स्लो टू मिडियम गैस पे रोस्ट कर लेना है जब आप इसे मिक्स करोगे तब आपको ये सुरू में थोड़ा ड्राई लगेगा लेकिन जैसे जैसे वो रोस्ट होता जाएगा इसमें से गी अलग होता जाएगा हमें बेसन को बहुत ही सांती से और स्लो टू मिडियम गैस पे ही रोस्ट करना है साथ में हम सुगर सिरप प्रिपेर करेंगे तो इसके लिए एक बरतन में हम शुगर और पानी एड़ करके इसे गरम करने के लिए रख देंगे और इसे भी हमें slow to medium gas पे ही गरम करना है हम थोड़ी थोड़ी देर में बेशन को चलाते जाएंगे सुगर सिरफ को भी एक बार mix कर लेंगे अब ये शुगर कम्प्लेटली डिजॉल हो चुकी है तो अब हम गैस की फ्लेम मेडियम रखके इसे बॉयल होने देंगे आप देख सकते हैं जैसे जैसे बेशन रोस्ट होता जाता है उसमें से गी अलग होने लगता है आट से दस मिनिट बाद बेशन में इस तरह से उबालाने लगेगा उसके बाद उसे constant हिलाते जाए और हमेशा कोई भी sweet बनाए तो non-stick का या heavy bottom का ही बरतन यूज़ करें सुगर सिरब भी धिरे धिरे ठीक होने लगी है हमें बेशन को light golden brown कलर का होने तक roast करना है सुगर सिरब को एक प्लेट में ले लेंगे अगर आपको हाथ से इस तरह से जो तार बना के चेक करते हैं उस तरह से नहीं आता तो आप जो सुगर सिरब प्लेट में ली है उसे completely ठंडा होने दे और ठंडा होने के बाद वो बिल्कुल भी हिलना नहीं चाहिए उस तरह का उसका texture आ जाएगा उसके बाद आप गैस बंद कर दे तो सुगर सिरब हमारा ready है मैंने गैस बंद कर दिया है बेशन को एक बार चला लेंगे अब जो सुगर सिरब हमने ready करके रखी है उसमें थोड़ा सा orange food color एड़ कर देंगे ये completely optional है अगर आपके पास available नहीं है या आप नहीं एड़ करना चाहे तो ना करें mix कर ले अच्छी तरह से बेशन हमारा अभी भी golden brown नहीं हुआ तो इसे और थोड़ी दिर roast करेंगे जब हम सुगर सिरब इसमें आड़ करते है तो सुगर सिरब गरम होनी चाहिए इसलिए मैंने उसका प्रोसेस साथ में बताया है मैंने एक मुल्ड को गी से ग्रिस कर लिया है आप थाली में भी इसे स्प्रेड कर सकते है इस तरह का इसका golden brown कलर आ जाना चाहिए अब हम गैस की flame स्लो कर देंगे मुझे इसे roast करने में around 20 minute लगा है slow to medium गैस पे अब हम इसमें सुगा सिरफ एक बार mix करके add करेंगे पहले हम आधी add करेंगे और mix कर लेंगे बाकी की भी add कर देंगे और इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे इलाइची और जाइफल का powder add करके इस mixture को हम mold में spread कर देंगे इसके उपर हम चारोली add करेंगे और कटे हुए बादाम और पिस्ता से इसका garnishing करेंगे अब इसे set होने के लिए रहने देंगे मैंने इस मोहन थाल को overnight रहने दिया है अब ये completely set हो जुका है तो अब हम इसे cut करेंगे अब इसे एक serving plate में ले लेना है हमारा मोहन थाल serving के लिए ready है हमने इसे बीना मावे के बनाया है फिर भी ये taste में बहुत ही अच्छा लगता है और हमने course basin यूज किया है तो इसका बहुत ही अच्छा दानेदा texture आता है जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है हमने इसे बीना मावे के बनाया है तो आप इसे बाहरी स्टोर कर सकते हैं ये 10-15 दिन तक ऐसा ही टेस्टी रहता है I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इसी तरह के और वीडियो सिखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले